Hello friend, Mittal ki rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके साथ में ऐसी सलाद की रेसिपी शेयर करूंगी जो प्रोटीन और विटामिन से भरपूर हैं। इसे आप जो है वेटलॉस में भी काम में ले सकते हैं। इसे आज मैं आपको जो है दो तरीक़ों से बनाना बताऊंगी, जिससे जो है बड़े हो या बच्चे सभी को जो है बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। इसे आप एक बार बनाकर हफ्ते तक स्टोर भी करके रख सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका है, बहुत ही सिंपल तरीका है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और बनाना बहुत ही आसान है। झटपट जो है दो मिनट में ये हमारी रेसिपी बन के रेडी हो जाती हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं इसको बनाने का तरीका। तो इस सैलेड को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर कुछ वेजिटेबल ले लिए हैं। तो इस सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया है एक प्याज, छोटे-छोटे टुकड़ों में मैंने इसको काट लिया है। एक मैंने यहाँ पर ले लिया है टमाटर, इसको भी छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। एक मैंने लिया है यहाँ पर खीरा, इसको भी बारीक-बारीक काट लिया है। एक मैंने उबला हुआ आलू ले लिया है। ये ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं पसंद है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। और एक मैंने छोटी साइज़ का यहाँ पर नींबू ले लिया है। आज ये हमारा सैलड जो है बहुत ही हेल्दी होने वाला है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर ले लिया है अंकुरित किए हुए मूंग। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कितने जो है अच्छी तरीके से जो मूंग हमारे अंकुरित हो चुके हैं। इसको अंकुरित कैसे करते हैं नेक्स्ट वीडियो में जो मैं आपके साथ में शेयर करूंगी। बहुत ही सिंपल से तरीके से आपके साथ मैं बताऊंगी फ्रेंड कि इसको अंकुरित कैसे किया जाता है। तो देखिए, इसकी जगह पर आप मूंग, मोठ कुछ भी ले सकते हैं, या फिर आप जो है मिक्स भी अंकुरित ले सकते हैं। जो आपको जैसा पसंद है उस तरीके से आप ले लीजिए। यहाँ पर मैंने एक बर्तन ले लिया है, इसके अंदर मैंने एक कटोरी जो है अंकुरित किए मूंग डाल दिए हैं और बाकी बचे हुए जो मूंग है उनको हम फ्रिज के अंदर रख देंगे। एक बार आप जो है मूंग, मोठ या चने इसको अंकुरित करके आप फ्रिज में जो है एक हफ्ते तक आराम से स्टोर करके रख सकते हैं। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं। जब चाहे तब आप इसको बाहर निकालिए और हल्का सा जो है वॉश कीजिए और वॉश करने के बाद जो है आप इसको एंजॉय कर सकते हैं। तो अभी देखिए, हम सारे वेजिटेबल जो कटे हुए हैं वो इसके अंदर डाल देंगे। मैंने यहाँ पर जो अंकुरित मूंग लिए हैं उसको मैंने बिल्कुल भी उबाला नहीं है, ये एकदम कच्चे हैं। अगर आप कच्चे पसंद नहीं करते हैं तो हल्का सा जो है चार से पाँच मिनट तक इसको पानी में थोड़ा सा नमक डालकर उबाल लीजिए, उसके बाद में आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन मुझे जो है इसी तरह से पर्सनली पसंद है कच्चा। तो अभी मैंने सारे वेजिटेबल जो टमाटर, काकड़ी और जो प्याज हमने काट के रखा था, आलू उबाला हुआ, वो सारे इसके अंदर डाल दिए हैं। तो अभी हम इसके अंदर थोड़े से मसाले डालेंगे। तो मसालों में मैं यहाँ पर आधा छोटे चम्मच से भी कम यहाँ पर लाल मिर्ची डाल रही हूँ। बहुत ही कम मसालों में फ्रेंड्स ये सलाद बनके रेडी होता है। बहुत ही कम मसाले डाले जाते हैं। आधी छोटी चम्मच मैं इसके अंदर डाल रही हूँ भुना हुआ जीरा और पुदीने का पाउडर। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। ये ऑप्शनल है डालना, अगर आपको पुदीना नहीं पसंद है तो आप स्किप भी कर सकते हैं।
स्वाद के अनुसार मैं इसके अंदर नमक डाल रही हूँ और एक मैंने जो नींबू लिया था उसके बीज निकाल दिए हैं और उसका रस जो है यहाँ पर डाल देंगे। एकदम चटपटा सा ये जो है सैलेड बन के रेडी होता है। तो पूरा नींबू इसके अंदर डाल देंगे। थोड़ा सा ऊपर से डालेंगे चाट मसाला, ये ऑप्शनल है, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो अभी डाल देंगे कटा हुआ हरा धनिया, खूब सारा हरा धनिया ज़रूर डालें फ्रेंड, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और हरा धनिया जो है हमें ज़रूर खाना चाहिए, हमारी सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है। एक छोटे चम्मच मैंने इसके अंदर डाल दी है ग्रीन चटनी। इसकी जगह पर आप धनिया की चटनी भी डाल सकते हैं, इससे टेस्ट बढ़ जाता है। तो अभी मैं डाल रही हूँ इसके अंदर दो छोटी छोटी बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, ये ऑप्शनल है। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो अभी सारी चीज़ों को यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो देखिए सारी चीज़ों को मैंने यहाँ पर अच्छे से कर दिया है मिक्स। तो अभी हम इसकी प्लेटिंग लगाएंगे, तो मैं आपको दो तरीके से बताऊंगी। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर ले लिया प्लेट, इसके अंदर सैलेड डाल देंगे। यहाँ पर मैंने दो लोगों के लिए बताया है बनाना। तो सबसे पहले डाल देंगे चार से पाँच चम्मच इसके अंदर। ऊपर से थोड़ा सा डालेंगे टमाटर केचप, ये ऑप्शनल नहीं, इससे थोड़ा सा टेस्ट बढ़ जाता है फ्रेंड्स। तो अभी देखिए थोड़ा सा डालेंगे ऊपर से हरा धनिया। तो ये देखिए सबसे पहली फर्स्ट प्लेट जो है वो हमारी बनके रेडी हो चुकी है। तो अभी हम लगाएंगे हमारी सेकंड प्लेट। तो मैंने यहाँ पर फिर से एक प्लेट ले ली है और इसके अंदर जो बाकी बचा हुआ सैलेड है वो पूरा इसके अंदर डाल देंगे। ये सेकंड प्लेट जो है हम बना रहे हैं बच्चों के लिए, जो बच्चों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी। बच्चों को भी इस तरह का सैलेड ज़रूर खिलाना चाहिए, इसमें बहुत ही ज़्यादा प्रोटीन विटामिन होता है। थोड़ा सा ऊपर से मैंने यहाँ पर डाल दिया है टमाटर केचप। और बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मैंने यहाँ पर ले लिए हैं थोड़े से फ्रूट, ये हेल्दी हैं तो मैंने यहाँ पर एक केला ले लिया है, छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। और थोड़ी सी मैंने यहाँ पर चेरी ले ली है, इसको भी मैंने यहाँ पर थोड़े छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अगर बच्चों के लिए बनाने फ्रेंड तो आप कोई भी फ्रूट जो है आप डाल सकते हैं जो आपके पास में अवेलेबल हो। मेरे पास में फ़िलहाल ये दो ही चीज़ें अवेलेबल थी, तो ऊपर से मैंने एक यहाँ पर चेरी से डेकोर कर लिया है। फिर बहुत ही टेस्ट लगती हैं। अगर आप बच्चों के लिए मसाले नहीं डालना चाहते हैं तो आप स्किप भी कर सकते हैं, उसकी जगह पर आप सिर्फ जो है फ्रूट का भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये लीजिए फ्रेंड, दोनों तरह के सैलेड जो है हमारे बन के रेडी हो चुके हैं। बहुत ही हेल्दी, टेस्टी और झटपट बनने वाले। और वेटलॉस में तो ये एकदम रामबाण है। अगर आप इसके इसे जो है हर रोज़ नाश्ते में एक कटोरी भी खाते हैं तो आपका वेट जो है कंट्रोल में रहेगा, बिल्कुल भी वेट आपका नहीं बढ़ने वाला है। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो अगर थोड़ा सा भी आपको अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलें। चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो मेरे पेज को फॉलो ज़रूर करें। मिलते हैं ऐसे ही मज़ेदार वीडियो के।